आपका चाहने वाला मरने के बाद अलग बॉड़ी में फिर से आपके पास वापस आ जाए तो फिर क्या होगा? क्या आप उसे पैचान पाऊगे? इसे एक इंटरस्टिंग सब्जेक के साथ आज की मुवी एडिक्टेरी 2002 की एक मिस्ट्री थिलर मुवी आती है यह कोरियन मुवी है तो जली एक से इस्प्रेंग करना स्टार्ट करते है यह स्टोरी है दो प्रदस और बड़े भाई की वाइफ की वह स्टार्ट होती है और हमें बड़ा बदर दिखाय जाता है जिसका नाम होता है होजीन यह एक आर्टिस होता है यह फरनीचर के साथ आर्ट बना देता है यह अपने आर्ट पर काम करता हो में दिखता है इसके बाद यह बाहर निकलता है और अपने छोटे बदर के पास जाता है जिसका नाम होता है देजीन देजिन स्पोर्ट्स कार्ट ठीक कर रहाता है यह उसे कहता है कि मुझे लगा था कि आरवी में जाकर आने के बाद तुम बदल जाओगे पर अभी भी तुम खिलोनों के साथ ही खेल रहे हो होजी इनको अपना बेदर रेस कास चलाता है या अच्छा नहीं लगता उसे समझा रहा होता है कि बहुत ही डेजिन उसे कहता है कि जो तुम करते हो यह भी डेजिरस है इसमें भी तुम हर्ट हो सकते हो साल में कितने सारे कार एक्सिटन्ट होते है पर रेस का एक्सिटन्ट बहुत ही कम ही होता है देजिन सुनने मालों ऐसे नहीं होता नेकसिन में हमें इंसु दिखाई जाती है यह बड़े ब्रदर की वाइफ है यह स्टेज शो के लिए साउन वगरा मैनेज करती है होजिन जो होता है वो घर पर ही रहता है वो घर में खाला वेगरा सब का खैल रख लेता है उसकी वाइफ जॉब करती है और यह अपने आर्ट पर काम करता है अपने एकसिन में हम दिखता है कि इसका एक एक एकजिबेशन होने वाला होता है इसके एकजिबेशन के लिए एक आदमे से वो बात कर रहा होता है इन्सु जो रात में स्टेशन पर होती है तो उससे लेने के लिए होजीन जाता है वो स्टेशन से बाहर निकलती ही उसका जो फेवरेट स्वाग होता है वो वो लगाता है उसे समझ में ने आता कि ये आवाज कहां से आ रही है उसने अल्डेडी एक म्यूजी सिस्टम वाले को पैसे दी होते है जो वो म्यूजीक बचा सके होजीन ने अपने वाइफ के लिए एक गिफ्ट री लायव होता है उसे समझ में ने आता कि आज हो क्या रहा है घर आने के बाद उसके लिए बहुत सारा खाना उसने पकाया होता है इनसू सोचने लग जाती है कि आज इसा कैस्ट पेशल है आज दुश्का बड़े भी नहीं है और होजीन का भी बड़े नहीं है होजीन फिरुस कहता है कि आज हमारी अनिवासरी है इसे बहुत ही guilty of happiness होता है क्योंकि इसे याद नहीं होता होजिन उसे एक necklace देता है इनसु कहती है कि मेरे father का gift था यह बहुत ही precious था यह खराब हो गया था तो इसलिए अब होजिन ने इसे repair करकर उसे दे दिया है इनसु कहती है कि मेरे father मेरा बहुत ही खयाल रखते थे उन्होंने मुझे जो भी चीज थी है वो बहुत ही precious हो जाती थी तुमें भी उन्होंने मेरे लिए ही बेजा है इनसु कहती है कि मैंने तुमारे लिए कुछ भी gift नहीं लाया यह फिर decide करते है कि आज दोनों intimate होने वाले है यह एक moment share ही करने वाले होते है तभी देजीन वहाँ आ जाता है देजीन के साथ फिर यह सब बेठे हुए होते है जब होजिन दो मिनिट के लिए वहाँ से चला जाता है तो इनसु देजीन से भूचती है कि तुम्हारी कोई girlfriend नहीं है कि तुम्हें नहीं लगता कि तुम्हारी girlfriend होनी चाहिए देजीन केता है मैं जैसा भी होग खोश हूँ इनसु कहती है कि तुम हमेशे अपनी कार से खेलते रहते हो मुझे समझ में नहीं आता कि तुम्हारे mind में चलता कहा रहता है बहुत राद हो जाती है तो इनसु सोने के लिए चली जाती है होजीन देजीन को खेता है कि तुम्हारे आज कान बन रखना देजीन भी इस पर रहसता है रात में इनसु और होजीन दोनों बेट पे होते है वों intimate होने वाले होते है पर होजीन को बहुत ही hiccups आ रहे होते है ये फिर अपना plan cancel कर देते है होजीन का exhibition होने वाला होता है होजीन एक बहुत ही बड़ा artist होता है रिपोर्टर उसे क्या बोलेगा वो इसके practice कर रहा होता है देजीन उसे help करता है देजीन उसे कहता है कि artist की तरह बोलो यसे pause लेकर लेकर बोलो होजीन जब एक कर देता है तो देजीन कहता है कि तुम से नहीं हो पाएगा ये दोनों फिर यही हस देते है ये दोनों brothers एक दूसरे से बहुत प्यार करते है होजीन देजीन को अपनी कार तक छोड़ने के लिए आता है देजीन के कार में उसने एक fish लगाया होता है उसे कहता है कि ये जो fish है ये good luck के लिए है ये तुमें किसी भी चीज से बचा कर रखेगा जब देजीन घर से चला जाता है तो इनसू और होजीन दोनों घर पर अकिली होते है ये दोनों फिर टेबल पर ही intimate हो जाते है ये टेबल unstable होता है तो टेबल किनीजे वो coin लगाता है अब ने action में हम दिखता है कि देजीन अपने कार चलाने के practice कर रहा है वो इतने fast कार जलाता है तो कार का engine भी गरम हो जाता है उसे अपना work बहुत ही पसंद आता है इनसू जब का अपने काम बार पोछती है तो उसे होजीन ने letter भेच जाओ होता है ये एक दूसरे को हमेशा letter भेचते है तीन साल इनके शादू को हो चुके है फिर भी एक दूसरे को letter भेचते है ये देखकर इसकी कलिक उससे पूछती है कि ऐसा कैसे है सब लोगों को इनका love बहुत ही अजीब लगता है रात में भी इनसू होजीन के लिए letter लिखते लिखते ही सोजाती है होजीन भी जब इसका letter बढ़ता है तो उसे बहुत ही अच्छा लगता है होजीन जो होता है इसे gardening का भी शोक होता है वो अपने flowers को पानी दे रहा होता है तब भी वहाँ इनसू आती है उसके जो necklace होता है वो फिर से तूट गया होता है होजीन को बोल रही होती है कि वो इस नेगलेस को फिर से सुधार दो यहाँ देजीन की एक friend आती है यह जो देजीन की friend होती है यह उसे बहुत ही पसंद करती है देजीन की friend जब इनेगलेस देखती है तो कहती है कि बहुत ही pretty है इंसु कहती है कि मेरे फादर ने बनवाय था वर्ल्ड में इसकी तरह और कोई भी नहीं है इस सिन को आप याद रखना लास्ट में इंपोर्टन्ट है नेक्स दिन आता है और यह दिन देजीन की जो रेस होने वाली होती उसका होता है या होजीन अपना जो सब काम होता है exhibition के लिए उसे जो सब आर्ट complete करना होता है यह सब वो complete कर लेता है वो आज देजीन के रेस देखने के लिए जाने वाला होता है देजीन की फ्रेंड उसे कहती है कि तुम्हारा प्रदर तुम्हें अपोस करता है तुम्हें रेस करते हो दूसे अच्छा नहीं लगता तो क्यों तुम्हें रेस करते हो देजीन केता है कि मुझे बहुत ही अच्छा लगता है यह मेरा passion है मैं इसके बिना जी नहीं सकता देजीन के रेस स्टार्ट हो जाती है और होजिन उस रेस के लिए लेट हो जाता है वो टैक्सी ड्राइवर के पास जाता है और उसे कहता है यह बहुत ही लेट हो चुका हूँ उसे जल से जल वहाँ छोडने के लिए उसे बोलता है यह टैक्सी ड्राइवर बहुत ही फास गाड़ी चला रहा होता है होजिन डर रहा हूता है, तो टेक्सी तराइबर कहता है, कि 10 साल से मैं टेक्सी चला रहा हूं, कभी ही मेरा कोई भी एकसिडण नहीं हुआ है देजिन की रेस्टार्ट होती है, और जब वो रेस में होता है, तब उसे टायर ज़रा खराब लगता है यह वो change करता है पर इसी वज़े से उसका time जोता है वो थोटा सा खराब हो जाता है वो बहुत ही तेज गाड़ी चला रहा होता है Race tracks पर एक accident हो जाता है उसे उसकी team message देती है कि वहाँ से वो सही से चला है पर उसे यह सुना ही नहीं देता उसके आगे एक गाड़ी आ जाती है और इसका accident हो जाता है होजीन भी taxi से जब आ रहा था तो taxi बहुत ही fast चल रही थी रस्ते पर इस taxi का भी accident हो जाता है इन दोनों brothers का एकी time पर accident हो जाता है इसके बाद हमें देजीन दिखाय जाता है यह hospital बेट पर होता है और यह unconscious होता है तो doctors बात करते हैं हमें देखते हैं यह कहरे होते हैं कितना आजीब world है दोनों brothers का एक के साथ accident हो चुका था जो race cars चलाता था वो बच गया है और दूसरा brother जो artist था वो कौमय में चला गया है अब थोड़े दिन गुजर जाते हैं और देजीन अब conscious हो चुका है यह hospital के बाहर आता है और आएने में देखते हैं यह ज़रा disturb होता है अब यह conscious में आ चुका है तो doctors बहुत सारी test होगरा इसकी करवाते हैं इंसु फिर इसे घर लेकर आती है यह कहती है कि तुम बजगे यह भी एक महरबानी है अब नेक्सिन में हमें दिखता है कि देजीन होजीन की जो garden थी उसके पास आ चुका है जो flowers थे हो मुर्चा चुके है इसे हो देख रहा है इंसु वो शौक में ऐसा उसे लगता है उसके room में उसे छोड़ कर देथी है देजीन दिन रात वहाँ सोता रहता है नेक्स दिन सुँभा जब आती है तो होजेन के garden में पानी लग रहा होता है तो होजेन के brush चे डेजीन ने brush क्या होता है होजेन हमेशा brush करकर इंसु के लिए वो brush रख देता था इनसु को ये देखकर बहुत ही अजीब लगता है इसके बाद हम देखते है कि होजीन का जो आर्ट था वो अब देजीन कर रहा है उस वर वो वर्क करना स्टार्ट कर देता है देजीन के जो अच्छी फ्रेंड थी वो अब उसे मिलने के लिए आई हुई है उसे कहती है कि तुम हो स्पिटल में थे और मेरी बहुत ही हालत खराफ हो चुकी थी जब तुम्हारी कार देश्नेस हो गई थी तो उसे स्क्रैप करने के लिए में गई थी वो स्क्रैप होता हुआ देखकर बहुत ही मुझे अच्छा लगा देजिन अपने कार से पैर करता है तो उस कार से वो जेलस होती है इसी वज़े से उसे उस कार को स्क्रैप होता देख कर बहुत ही खुशी हुई होती है देजिन सिगरेट पिता था पर एकसिडन हो जाने के बाद अब वो सिगरेट नहीं पी रहा उसकी फ्रेजिन उसे कहती है कि तुम तो बहुत ही हेवी स्मोकर थे रात में हम देखते है कि देजिन की फ्रेजिन उसके घर पर ही होती है वहाँ जब इंसु आती ही तो देखती है कि देजिन अब कुक कर रहा है देजिन कभी भी कुक नहीं करता था होजिन जिस तरह से अच्छे सबजिया विगरा काटता था उसी तरह से सबजिया काट रहा है इंसु के जो favourite flowers होते है वो भी उसने लाय हुए होते है रात में हमें दिखता है कि देजिन उसके workspace में है और रो रहा है अब इन्सु को लगता है कि देजिन देजिन ही ही नहीं होजिन की सोल उसमें चली गई है अब इन्सु को लगता है कि उसका हजबन जो कोमा में है वो वहाँ नहीं है देजिन में वो घुश चुका है अब यह सब हो क्या रहा है इसका sense बनाने के लिए देजीन को डॉक्टर के पास लेकर आ दिया डॉक्टर्स देजीन के सब symptoms वेगराज पूछते है इनसु को बताते हैं कि इनसु को बताते हैं कि उसे अपने ब्रेदर जाने के बाद सद्मा लग चुका है वो depression में है और इसी वज़े से यह सब हो सकता है डॉक्टरों से बोलता है कि देजीन का जो उक सबकॉंशेस है इसे लगता है कि वो होजीन ही है डॉक्टर इंसो को सरा देता है अगर सही तरीके से तुम्हें information निकालनी है तो तुम देजीन को hypnotize करो उसके subconscious में क्या है यह तुम्हें पचा जलेगा रात में जब भी घर आते है तो देजीन furniture पे काम करने लग जाता है वो करते करते ही उसे चोटा जाती है यहाँ पर देजीन की friend भी होती है उससे कहती है कि आपने आपको तुम समालो तुम होजीन नहीं हो तुम देजीन ही हो यह तुम समझ लो यह मानने के लिए तयार नहीं होता इंसु चे सब को समझाती है कि है psychological है देजीन की friend बोलती है कि इससे मुझे बहुत ही तकलिफ हो रही है रात में इंसु देजीन के पास आती है होजीन को उसने जो necklace दिया था यह देजीन उसे वापस करता है उसने वो fix करकर उसके लिए लाया होता है नेकसिन में हमें दिखता है कि hypnotize करने के लिए इंसु ने देजीन को लाया हुआ है इनका जब session चल रहा होता है तो देजीन को accident किस तरह से हुआ था यह पूछा जाता है यह पूछने पर भी होजीन का जिस तरह से accident हुआ था उसी तरह से describe करता है अब इंसु भी doubt करने लग जाती है जब देजीन आर्ट बना रहा होता है तो उसे वो देख रही होती है वो अब सोच रही होती कि क्या यह assessment में possible है राट में जब यह सोई होती है तो देजीन वहाँ आता है उसका डोर खड़कडाता है उसे कहता है कि डोर ओपन करो मैं कुछ करने नहीं वाला देजीन कहता है यह बहुत ही sorry हूँ पर मैं मेरे ब्रदर की room में नहीं रह सकता वो होजीने है इस तरह से वो बात कर रहाता है मैं अगर वहाँ सोया तो मैं कभी भी नहीं जागूँगा ऐसा मुझे लगता है यह फिर इंसु के room में ही सोजाता है इंसु वहाँ से जा रहे हुथी है तो उसे कहती है कि प्लीज यहीं सोजाओ मैं बहुत डरा हुआ हूँ उसे कहती है कि देजीन के साथ रहना यह मेरे लिए बहुत डिफिकल्ट है मैं हमेशा उसमें होजीन ही डूनती रहती हूँ और कभी-कभी मुझे हो दिक भी जाता है मैं बहुत ही confused हूँ देजीन की फ्रेंड कहती है कि तुम उसे मुझे पर छोड़ो मैं जरा उसके साथ टाइम स्पutar करती हूँ इसके बाद वो फिरसे पहले जैसा हो जाएगा यह फिर देजीन के पास आती है उसे कहती है कि तुम मेरे साथ मेरे फादर के फार में काम कर सकती हो तुमने मुझे कहा था कि तुम जब war में थे तुम बहुत ही अच्छा लगता था अगर तुम farm में काम करोगे तुम फिर से अच्छा लगेगा देजिन कहता है कि मैं क्यों कही जाओंगा या तुम मेरा ही घर है देजिन की friend कहती है कि इंस। ऐसा चाहती है कि तुम चले जाओ, कि तुम इंस। के लिए ये सब करो होजिन को कॉमा में रहे कर एक साल हो चुका है यह उसके लिए बहुत डिफिकल्ट है देजिन को अब तक मालुम है नहींगा था कि होजिन कॉमा में है उसे लगता है कि वो मर ही चुका है ये फिर उसे देखने के लिए चाता है उसके बाद रात में हमें दिखता है देजिन घर पर है वो जब अपनी शेकल काच में देख रहा था तो डिस्टब हो गया काच को उसने तोड़ दिया है इंसु उसके पास आती है उसे कहती है कि गवा से इस चेहरे को देखो तुम होजिन नहीं हो सकते देजिन कहता है कि अगर तुमें लगता है कि तुम मेरे बिना सही से रह सकती हो तो मैं यहाँ से चला जाओंगा मैं देजिन की तरह ही जिऊंगा ये फिर अपने फ्रेंड के साथ उसके farm में आता हुआ में दिखता है इंसु होजिन जो कोमा में है उसे मिलने के लिए आती है वो उसे कहती है कि तुम तो कभी भी lazy नहीं थे इनने वक्त तक तुम अब क्यों सो रहे हो मैं इस साल में बहुत ही बजल चुकी हो मैं लोगों से बहुत ही ज़ादा angry हो जाती हूँ मैं हसती भी नहीं हूँ तुम अगर मुझे देखोगे तो तुम surprise हो जाओगे तुमारी आवाज भी अब मुझे याद नहीं आ रही मैं बहुत ही try करती हूँ remember करना पर मैं कभी remember नहीं कर पाती जब देजिन farm पर काम कर रहा होता है तो देजिन की friend उसे अनयो करती रहती है उसके साथ बेट कर बात कर रही होती है तो देजिन उसे कहता है कि अगर तुमें लगता है कि मैं सही से यहाँ काम कर पाओ तो please मुझे बात मत करो उसके फ्रेइण उसे बोलती है कि तुम अगर मुझसे पillar करो या ना करो पर हमेशा में तुमसे पillar करती रहूंगे मैं हमेशा तुमारे लिए वेट करती रहूंगे अब नेक सिन में हमें देखता है कि इनसु जब स्टेशन से आ रही थी तब जिस तरह से होजिन उसे लेने के लिए आया था उसी तरह से देजिन भी उसे लेने के लिए आता है देजिन कहता है कि मैं सौरी हूँ पर मुझे वापस आना ही था फिर तुम्हारे बिना रह नहीं सकता था इनसु इसके बाद कहती है कि इसको में जो लोग होते हैं उनमें से कोई अगर मर जाता है तो पास दिन उसके बारे में बात करते हैं इसके बात उस आदमे के बारे में कभी बात नहीं करते हैं यह वो bad luck समझते हैं हमें भी होजिन के बारे में ऐसा ही करना चाहिए वो फिर होजिन की यादे बोलना स्टार्ट कर देती है वो कहीती है कि एक साल बहुत ही पारिश पड़ी थी होजिन के घर पर हम जब गए थे तो उसमें बहुत सारा पानी भर चुका था हम दोनोंने मिलकर वो सब पानी निकाला था जब तुम आरे में चले गए थे जब तुम घर से दूर चले गए थे तुम्हारे टूशन फीस के लिए होजिन एक फैक्टरे में काम करता था मैं एक दिन उसे देखने के लिए गई थी और उसे देखकर मुझे बहुत ही दुख हुआ था अब देजिन कहता है कि मुझे याद है जब तुम मुझे देखनी के लिए आई थी तुमने पिली टेस पहनी थी जब तुम वहाँ से जा रही थी तब मैंने तुम्हे वहाँ देखा था मैंने तुम्हें रोका नहीं मैं जितना तुमसे प्यार करता हूँ, उतना कोई भी तुमसे प्यार नहीं कर सकता इसी वज़े से मैं वापस आ चुका हूँ टेबल के नीचे इन दोने कोईन रखे थे, यह भी निकालता है और उसे देता है यह कहता है कि यह जो कोईन है, यह हम दोनों ने आज तक एक दुसरे से कितना प्यार किया है इसका है सिम्बॉल है, यह दोनों फिर एक दुसरे को हग कर ले थे राद में एक दुसरे के साथ इंटिमेट हो जोके हैं हमें दिखता है इंसु अब इसे accept कर लेती है ये पार्क में जाते हैं, shopping गरते हैं एक normal सी lifestyle ले जीते हैं देजिन अपने art पर काम करता है और उसका भी exhibition अब होने वाला होता है next in में हमें इंसु देजिन की friend से बात करे ही ये दिखता है उसे समझा रहे होती है कि देजिन ही होचीन है देजिन की friend कहती है कि वो वैसे भी जैसा पहले था वो ऐसा नहीं रहा है अब देजिन जाहा है, वहाँ में नहीं रह सकती है और वो ये country छोड़कर बहार study करने के लिए जाने वाले होती है लास्ट बार देजिन से मिलने के लिए वाती है देजिन उसे पुछता है कि क्यों तुम बहार जा रहे हो क्या मेरी वज़े से जा रहे हो उसे पुछता है कि कब तुम वापस आओगी ये कहिती कि मेरा वेट करने के लिए देजिन या नहीं है तो मैं क्यों वापस आऊंगी, वो बोलती है कि क्या मैं तुम्हें देजीन समझ का कुछ बोल सकती हूँ, वो फिर उसे rotten bastard कहती है, उसके बाद उसे wish करती है कि उसकी life बहुत ही अच्छी जाए, उससे वो एक hug मांगती है, वो बोलती है कि तुम कैसे भी मुझे hug दे सकते हो, देजीन या होजीन, मुझे कुछ भी फरक नहीं पड़ता, देजीन फिर उसे एक bomb hug देता है, यह कहती है कि दुम देजीन नहीं हो, देजीन कभी भी इस तरह से मुझे hug नहीं करता था, इसके बाद देजीन को एक call आ जाता है, इसका exhibition होने वाल है, तो इसका एक call होता है, उसे वो suggest करते है, इंसु और देजीन फिर डिसार करते है, यह होजीन का life support उन्हें निकाल देना चाहिए, अब थोड़ा टाइम दुजर चुका है, हमें दिखता है कि इंसु देजीन के बच्चे से pregnant है, देजीन का एक art exhibition चल रहा होता है, यह दोनों अब बहुत ही एक दू देजीन के friend ने भेजा है, इसमें एक letter होता है, इसमें लिखा होता है कि तुम्हें original कभी ना कभी तो चाहिए होगा, इसलिए मैं return कर रही हूँ, मैं कभी भी तुम्हारा जो sick love है, यह समझने पाऊंगे, मैं hope करती हूँ कि कभी ना कभी मैं तुम्हें भोल चाऊंगे, necklace के बारे में पता ही नहीं था, यही necklace उसने लोटाया है, वो देजीन को indirect के कह रहे होती कि उसे पता है कि वो होजीन नहीं है, वो सब pretend कर रहा है और जो इन्सू को लव करता है, उसे समझ में नहीं आ रहा, अब इन्सू disturb हो जाती है, वो देजीन के सब चीसे देखने लग यहाँ देजीन की रूम में उसे एक secret world मिल जाता है, यह वो चेक करती है, तो उसके बहुत सारे फोटोस भा होती है, इन्सू के फादर ने उसका necklace जिस प्रांट से बनवाया था, उसने वो बहुत सारे लाकर रखे होते हैं, इसके पास वो है, तो वो कभी भी यह necklace बनवा सक देजीन ने जोसब डायरी में लिखा है, वो इन्सू पढ़ रही होती है, उसमें लिखा होता है, कि जिस दिन मैंने इन्सू को देखा, तब यह magical था, वो sunshine की तरह मेरी जिंदगी में आई थी, मैंने जब उससे देखा, तो मेरे अंदर जोसब sadness था, वो एक की पल में पुर चुका था, वो कहता है कि मुझे लगा, कि पूरे वर्ल्ड ने मुझे अबेंडन कर दिया है, जब होजीन का वेडिंग दे था, तो देजीन ने कहा था, कि मेरी ब्रदर की आशादी है, उसके लिए मैं बहुत ही हैपी हो, इस वर्ल्ड में सबसे फॉर्चनेट आदमी वो से बन जाएगा, मैं भी खुश हो, क्योंकि मैं इनसु को हमेशा मेरी पूरी लाइफ तक देख सकता हूँ, होजीन मुझे सब कुछ बताता है, उसे लव लेटर्स लिखना नहीं आता, तो उसके लव लेटर्स में ही लिखता हूँ, ये एक्स्प्रेंट करता है, क्यों से क् सब कुछ पता था, होजीन देजिन को सब कुछ बताता था, इसी वज़े से देजिन को सब कुछ पता था, देजिन ने रिखा होता है कि मैं लखी हूँ, मैं उन दोनों के साथ ही रहता हूँ, पर अभी तक मैं पागल नहीं हुआ हूँ, जब इनसु ये सब पढ़ती है, त सब कुछ चीजह मझे फेक देनी चाहिए पर मेरा जो वक है इसमें घुल मिल जाता हूँ पूरे लाइफ तक इसे ही चलता रहेगा इसा मुझे लगता है इनसे व के लिए बेटी हुए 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 है और सब कुछ सोच रही हुए है वो देजिन की आर्ट गैलरी में फिर आ जाती है देजिन उसने जो सब आर्ट की होते है यह सब उसे दिखाता है देजिन उनकी अब जो फ्यूचर लाइफ है इसके लिए बहुत ही पॉजिटी होता है दे जिन ने उसकी बेबी के लिए भी आर्ट बनवाय हूँ होता है दे जीन अपने ब्रदर की अस्तिया भाहर देता है वो अपने ब्रदर से बात कर रहाता है यह कहता है कि तुमने अपने आपको सैक्रिफाइस कर दिया याने कि मैं जी सकूँ क्या तुम्हें पता है कि इंसु से मैंने पहले प्यार किया था मैंने उसे इतना प्यार किया था कि मैं तुम दोनों के लाइब से चला जाना जाता था इंसु को कभी यह मालूम नहीं था वो हमेशा तुम्हारे बारे में सोचते रहती थी मेरे प्रदर तुम अब इस वर्ल्ड में नहीं हो पर मरा हुआ असल में मैं ही हूँ मुझे अब तुमारे जैसे रहना पड़ता है मैं अब तुम बन चुका हूँ मैं जो सब चीजे करता था वो मैं कर नहीं पाऊंगा मैं हमेशा के लिए अब तुम बन जाऊंगा और इंसु मुझे ही पयार करेगी इंसु मेरे पास थो होगी पर वो हमेशा तुम्हारी ही याद करती रहेगी वो अपने ब्रदर को कहता है कि कभी भी मुझे माफ ना करना यूँ एक एक का रोने लग जाता है यही मुवी एंड हो जाती है अब को यह वीडियो अच्छा लगा होगा तो प्लीज इस वीडियो को लाइक कर दीजेगा मैं बहुत सारी इसी मुवीज लेकर आते रहता हूँ इस चानल को सब्सक्राइब कर दीजे और बेल नोटिफेशन आइकों में दबाना मत बुले याणि कि आपको सब मुवीज मिलते रहे हम फिसी मिलेंगे एक नई मुवी के साथ तब तक के लिए थांक्यू और आप अपने आपका ख्याल रखिये